प्रधान मंत्री मोदी की एक पेड़ मा के नाम मुहिम को आगे बढ़ाते हुए परसित समाचेवी और भाजपा जिलावपा धेक्स और गुहना विधानसवा से टिकट के प्रमुक्य दावेदारों में से एक निरेंदर गहलावत ने आज मोहना के अरिये कन्या व्रिष्ट मा अदेमिक विधाले की प्रांगन में पोधार उपन किया इस दोरान उन्होंने संस्था के संस्थापक स्री अमर सिंग महला और स्री होश्यार सिंग मलिक की परतिमा पर पुषपांजली भी अर पित की ग्यात रहे कि निरेंदर गहलावत के पिता चोदरी साहब सिंगुणा ने आरिये कन्या व्रिष्ट मा अदेमिक विधाले में हमेशा बढ़ चड़ कर सयोग किया है और अब उन्ही के नकसे कदम पर चलते हुए निरेंदर गहलावत वपरिवार का नाम भी दान दाताओं की सूची में दूसरे नंबर पर स्कूल में अंकित है पेड लगाने की इस मुहीम के दोरान निरेंदर गहलावत ने जगतमहा न्यूच से बात करते हुए गलोबल वार्मिंग के दोर में परधान मंत्री की मुहीम को आगे बढ़ाने की बात की और प्रियावन के लिए इसे सह बताया और स्कूल में पेड लगाए जाने को विदार्थियों के लिए पेड़ना दायक बताया इस दोरान उन्होंने ओलंपिक में देश और परदेश का नाम रोसन करने वाली काश्या पदक विजेता मुनु भाकर को सुब कामनाय दी और कहा कि इस से देश की बेटियों को भी प्रेणा मिलेगी सहर और गाओं में उनकी चर्चा के स्वाल पर नरेंदर गैलावत ने बताया कि वे सहर में 25 साल से बिजनस कर रहे हैं और उनका प्रोडेक्ट हर घर में होने के कारण सब के साथ उनके मधूर संबन्ध है नायब सिंग सेनी के मुख्यमंतरी बनने के ब करते हैं इस दोरान उन्होंने बताया कि वे जमिनी सतर पर काम करते हैं और गोहना में कमल खिलाने की मुहीम में लगे हैं इस दोरान उन्होंने हर व्यक्ति को मुल्बूत स्विधाय मिलने और गोहना हलके को प्रधान मंतरी के सपने के अनुसार विक्षित गोहना बनाने की बात कही इस दोरान उनों ने हलके की जनता को संदेश देते वे कहा कि सभी को परियावन बचाने के लिए एक पेड जरूर लगाना चाहिए परियावन संतुलन का दोर चल रहा है काफी परियावन में गर्मी देखी जा रही है ऐसे में आप स्कूल में ये पेड लगाकर विदार्चियों को क्या संदेश देना चाहिए देखी आज परियावन की बहुत बड़ी समस्या है क्योंकि पेड नहीं रही पुराने पेड बहुत बड़े बड़े पेड होते थे वह आज सब खतम हो गया लोगों कटवा दिये गई है और आज ये इतनी जो गर्मी है हमारे को एक दिन ऐसा हो होता है तो इससे बच्चों को भी परेड़ना मिलती है अगाम पेड़ की देख बाड़ भी करें रों इनको आगे ज्यादा लगाए फर्याना की बेटी मनु भादकर में जो है ओलम्पिक में काश्या पदक जीता है ऐसे में क्या कहेंगे हैं देखे जी हमारे बेटी ये भी आरिये कन्या स्कूल है और हमारी बेटी मनु जो फ्रीदाबाद से है और उन्हों काश्या पदक जीता है सुटिंग में मैं तो उसको बहुत बहुत सुब कामना देता हूं जिसने इस देश का परदेश का और अपने परिवार का इतना बड़ा नाम रोसन किया और उसे आतार जो है हलकों का सर्वे कर रही है तो आज हमारी टीम सर्वे कर रही थी गोहाना हलके का जिसमें आपका नाम यह देखने को मिला कि आप सहर में भी और गाउं में दोनों जगह चर्चित नजर आए ऐसा क्या करते हैं आप देखी हम सहर में तो इसलिये हम विपारी हैं विजनिस में हैं हमने 25 साल से घोना में हमने अगर। हमारा प्रोडिक्ट भी हर घर में है किशिन किशी रूप में घर का आदमी भी हमारे से मिलता है कोई परचेज करता है या किशी भी बात पर आ करके वह हमारे से मिलता है उससे हम अच्छी तरह बात करते हैं हमने आज ते किशी के साथ कोई ऐसी बात नहीं की है कि वह हमारे से क तो उन्होंने सब को खुश करने की कौईट सी चला रखी है आप किस परकार से देखते हैं गाउं में जाते हैं तो किसी तरह की नाराजगी या आपके पक्स में लहव दिखाई देखिए नाइव सहनी जी आने के बाद हमारे वरकर की और आम जो भी पबलिक आदमी है उसमें उत्सा बढ़ा है कि नाइव सहनी जी इतनी अच्छे आदमी हैं कि हर आदमी से रात को बारा एक वज़ तक भी मिलते हैं और किसी को खाली नहीं करते ना कहीं भी किसी टेम पर मलता है विशेश कर वरकर दो उसमें एक उत्सा है पहले थोड़ा सा इस बात का वरकर को निरास पर उनके आने के बाद लोग बहुत उत्साहित हैं और उनसे हमारे पूरे भारतिय जनता पार्टी में ज्यादा उम्मंग है उसला है बारतिय जनता पार्टी के तकरीबन कार्यकरता कहते हैं कि अगर हमारे लिए तो कमल का निसान सब कुछ है लेकिन फिर भी आप अपनी दावेदारी को किस परकार से देखते हैं गोहाना में वैसे तो बहुत सारे लोगों ने पोस्टर लगाया है लेकिन आप जो है मुख्य पी माठनों महिने से आया हूं मेरा चुनाओं भी महाना मंडल जहां मुहाने घड़े हम इसके मंडल का परबारी लगाया है और अब मेरे गो बूत का परवासी खान पर मंडल पर बूत का परवास करवाया है तो हमने मुहाना मंडल में हर गावों में जा करके हमने पूरे से लोगों से मिले भी थे और हम नछा किया था जिसे पारिटी भी उमारे से इस बात से खुस है और अब हम ने परवास के जो बात है मैंने कल हमने पूरा परवास कर लिया अपने बूत का और हर गए SUB उत्पर हरादमी से मिले हैं और हमने जो अमारा जो जम्मेवाय लगाई थी उपर अपर निबाई हैं। सब्सक्राइब जो एक दिन ऐसा आजाएगा कात्मियात्म निरबर हो जाएगा और वो इस पूरे भारत में और गहुआने में भी इसका विक्षित बात का नाम होगा। ग्लोबल वार्मी के दोर में आपने पेड लगाया, ऐसे में हलके की जनता को आप क्या संदेश देना चाहूंगा। अगर हमने एक पेड तो जरूर लगाना चाहिए, अपने खेत में लगाओ चाहिए, शारुजनिक पलेश पर लगाओ या तलाप पर लगाओ, क्योंकि यह हमारी जीवन रिखा है, यह हमारा सास है, यह पेड लगाएंगा तो हमने अच्छे सास आपाएंगे, नहीं दो एक गलोबिंग वार्मिंग इतना कार्बंडा एक शडबन ने लग रहा है, कि इतना प्रेशर हो जाएगा, कि साइध हम आउक्सिजन अमारी कम होती होती खदम हो जाएंगे, वहीं भाजपा नेता परदीप बढवासनी ने कहा, कि कन्या संस्था में पोधा लगाने से बेटिय हमारी बहन बेटिया यहां पड़ती, उनको भी एक संदेश मिलेगा, वो भी इसको देखके फोलो करेंगी और आगे बढ़ेंगे नरेंदर कहलावत जी ने यहां से शुरुआत किया, क्या आप भी आगे इस मोहिम को बढ़ाएंगे? बिल्कुल बढ़ा हैंगे नरेंदर जी तो फोदों के साथ साथ और भी समाज सेवा में सबसे आगे रहते हैं और इनको देखके हम जैसे युआ साथी को भी प्रेणा मिलती है वही संस्था के सचिव रामफल मलेक ने संस्था के बारे में बताया कि ये संस्था नो लोस नो फ्रोफिट पर काम करते हुए समाज के सयोग से काम करती है उन्होंने कहा कि आज के समय में समाज को नरेंदर गैलावत जैसे समाज सेवियों की बहुत ज्यादा जरूरत है और यही एक कारण है कि यह देहात में भी और उसके साथ साथ सहर में भी बड़े लोग परिये हैं समाजिक कामों में बड़ चड़के हिस्ता लेते हैं इस संस्था के उठ्षान में भी बहुत बड़ा उनका योगदान है और यह आज जो पेड लगाया है परदान मंत्री की मुहिम को जो आगे बढ़ाया है ये भी बड़ा अच्छा kाम किया है संस्ता के हित्में भी है और परियावरण के हित्में भी है गुआना अलके से इनकी दावेदारी सामने आ रही है। ऐसे में आप क्या सोचते हैं कि ये सही वेक्तिताओ हैं। हाँ ये बिलकुल राजनिती के सही वेक्तिताओ है अगर इनको टिकर्ट मिलता है तो मेरा अपना आकलन है कि ये सो परसेंट कामियाब होंगे और लोग भी चाहे वो दूसरी भी पार्टी के हैं वो भी इन गाविरोध नहीं कर सकते हैं। जी ऐसा क्या है? लोग पर ये इतने हैं, सामाजी कितने हैं? सहजबाओ के हैं। और बहुत कम ही खर्चे में बच्चों को शिक्ष्यागा ग्यान दे रही हैं। इस संस्थागा दे आती संस्थाओं में जितना बड़ा योगदान है, शायदी किसी संस्थागा होगा ऐसा। आपके आज पास बहुत सारी इंडॉस्ट्री लग रही हैं। कोई ऐसी कमपनी होगी जो CSR फंड के रूप में इस संस्था की सेवा कर सकती है। तो ऐसी संस्थाओं को क्या करना चाहेंगे कि वो यहाँ आके अपना योगदान दें। नहीं देना चाहिए। उन कंपनीयों जो के पेबल है जो समर्थ है उसने इसी संस्थाओं को दान देना चाहिए और हम भी उन से रिक्वेस्ट करेंगे। अब अभी तक तो कोई ऐसा आया नहीं है। पर आगे संस्था को पैसे की जरूरत तो रहती ही है। पैसा होगा और फीस कम कर देंगे या सेदरी पर आजेंगे स्थाप की। मतलब हम कोई बैलेंस नहीं रखते हैं अपनी संस्थाओं। यानि कि गैलावत जी जैसे समाज सेवियों की बहुत ज्यादा जरूरत है। इस दोरान स्कूल के अन्ने स्थाप ने भी आरिये कन्या वरिष्ट माइद्यमिक विद्याले की उपलब्दियों का अजी कर करते हुए नरेंदर गैलावत की पेड लगाने की मुहीम की सरहना की। देखे यह मारा जो स्कूल है उन्ने सो सतर से लगातार रन पर है और इसके सनस्तापक के चोदरी होशार सिंग मलिक, अमर सिंग मैला जी हैं और नरेंदर गैलावत जी इसकी लगातार सेवा तीस वर्षों से कर रहे हैं रामपल जी हमारी विद्याले के सेक्रेटरी हैं यहा के लिए आते हैं और 2000 के करीब यहां पर संख्या रहती बच्चों की अठारा सो उन्नी सो दो जार यहां लोगों के सयोग से हैं यहां यहां पर अब 2017 से पहले तो यहां पर एडिड पोस्ट थी उसके बाद गवर्मेंट ने वो पोस्ट अपने अंडर कर ली अब यह संसा का स्कूल है हां हमारे यहां पर जो बच्चे हैं वो बशकेटबाल के बहुत अच्छे हैं नैस्नल गेम कहलते हैं और किर्क ट में भी टेबल टैनिस में भी बहुत सारे बच्चों ने गोल्ड मैडल प्रात किय विद्यार्थियों का बहुत अच्छा परिनाम रहता है पढ़ाई के साथ साथ यहां पर खेलों में बहुत सारी उपलब दिया है हाली में 36 गड में नैशनल परतियों गिता हुई थी जिसमें हमारी बेटी मुस्कान ने सौन पदक लिया था एक तरीके फर्स्ट पोजिशन आई थी अंडर 17 परतिय इसके साथ ही एक नीरु मलिक बेटी है हमारी लोंग टैनिस में उन्होंने नैशनल लेवल पर अपनी एक उपलबदी प्राप्त किया है जो शायद ही आसपास के किसी स्कूल के बच्चे ने प्राप्त की है जगतमहा न्यूज के लिए मोहाना से तेजवीर सिंग की रिपोर कर दो